दिनांक 28-10-21 को एक पहरी रिपोर्ट थाना राजा खेडा में मंजु देवी पतनी गंगाराम जाती निसाद गाम देवदास का पराने प्रसुत की और उसने बताया कि दिनांक 27-10-21 को साम को करीब 3-4 वजे मेरे पती गंगाराम अपने बच्चों को स्कूल से लेकर अपने घरा आ रहे थे तभी पहले से तयार बैठे मुल्यम रामोतार, रमाशंकर, गोवर्धन, रमाकांत, राजाराम, तरवेणी, प्रियंका इन सभी ने उसके साथ मारपीट की और जब ये मंजु नारायनी रेखा और सीनु बचाने गई तो इनके भी साथ में मारपीटों मंद में अपर जलायवू शरसन्यादीश दौलपुर द्वारा धारा 302 में मुल्यम राजाराम पुत्र महिलाल, त्रवेणी पत्नी राजाराम, प्रियंका पत्नी उमाशंकर, गोवर्धन पुत्र राजाराम, राम संकर पुत्र राजाराम, राम उतार पुत्र राजाराम, रमाकांत पुत राजा राम को हाजिवन कारावास की सया और 10,000 रुपे करदन से दनित किया गया